अपने सामान की प्राइस कैसे डिस्क्लोज करते हैं, इसमें 99% लोग गलत करते हैं और जिसकी वजह से उनकी क्लोजिंग खराब होती है, जिसकी वजह से उनका माल नहीं बिकता, जिसकी वजह से लोग सामान नहीं लेते। सर प्राइस बताने का गलत तरीका, प्राइस गलत तरीके से बताना उनका पूरा धंधा चौपट कर देता है। आज तक मैंने किसी भी वीडियो, किसी भी ट्रेनिंग में इन इस बात पर टॉपिक डिस्कशन होते हुए नहीं देखा है, लेकिन मुझे लगा ये सबसे सेंसिटिव मुद्दा है जो कोई नहीं बात करता, लेकिन इस पर बात करनी चाहिए, इस पर सोच करनी चाहिए। सर प्राइस बताने का एक खास तरीका होता है, कुछ स्टेप होते हैं, उस तरीके से अगर प्राइस बताया जाए, जितने प्रो लेवल के बिजनेस ओनर्स होते हैं ना, जितने प्रो लेवल के और जितने बिजनेसमैन होते हैं बड़े बड़े, वो इनका इस्तेमाल करते हैं प्राइस बताने का, जो अभी बताने वाला हूं आपको। इसी तरीके से प्राइस बताओगे सर माल बिकेगा, इस तरीके से नहीं बताओगे तो फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। वो तरीका क्या है जानना चाहोगे? चैट पर मुझे लिख के बताओ, जल्दी यस बताओ, जल्दी यस बताओ, जल्दी यस बताओ, बता दूं बता दूं बता दूं बता दूं, <coughs> सॉरी, यस यस यस, जल्दी लिख के बताओ, जल्दी लिख के बताओ, जल्दी लिख के बताओ, बता दूं। सबसे पहली चीज, कभी भी प्राइस डायरेक्ट नहीं बताना चाहिए। होता क्या है कि कभी-कभी हम अपने प्रोडक्ट की पोस्टर व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाते हैं, Facebook पे लगाते हैं, किसी को कुछ फोटो शेयर कर देते हैं, टेस्टिमनी शेयर कर देते हैं, या फिर हम वीडियो शेयर कर देते हैं, तो सामने वाला इंस्टेंट पूछता है कितने का है। क्या पूछता है सामने वाला? कितने का है। और हम तुरंत बता देते हैं कि इतने का है। वो पूछता है कितने का है, हम तुरंत बता देते हैं इतने का है, और अगली लाइन तुरंत आती है बड़ा महंगा है। ना उसने अभी तक समझा है कि वो चीज क्या है, और ना अब आपके पास मौका है कि अब आप उसको बता पाओ, क्योंकि अब आप बताने जाओगे ना इसमें ये ऐसा ये ऐसा ये ऐसा, उसका दिमाग का शटर हो चुका है बंद, क्योंकि प्राइस सुनते ही वो भौका भौचक्का रह चुका है। प्राइस सुनते ही वो अब दिमाग का शटर बंद कर लिया, वो कुछ नहीं सुन रहा, आप कितना भी समझाओ उसको। गलती से भी सर प्राइस नहीं बताया जाता है जब तक आप प्रोडक्ट के बारे में शुरू से लेके एंड तक उसको सब कुछ नहीं समझा चुके हो। सर प्राइस हमेशा तभी बताया जाता है जब प्रोडक्ट के प्रोडक्ट के बारे में सब कुछ आप अवेयर करा चुके हो। सामने वाला अगर प्रोडक्ट के बारे में अवेयर नहीं है, हंड्रेड परसेंट हम प्राइस नहीं बताएंगे। चाहे आपके व्हाट्सएप स्टेटस पर कोई पूछ दे अरे कितने का है, तुरंत बता दिया हमने चौदह सौ का, पट कुछ नहीं होगा उससे, कुछ नहीं होगा। देखो हमें ज्ञान बांटने वाला नहीं बनना है, अवेयर कराने वाला नहीं बनना है, हमें क्लोजर बनना है, क्लोजिंग करनी है। दस लोगों को बता दिया हमने, ये बता इतने का है, इतने का है, ये उससे क्या हो जाएगा? बेचना है ना माल, जब तक बिकेगा नहीं, पैसा आपके हाथ में आएगा नहीं, सेल होगा नहीं, तो कहां से पैसा कमाओगे? उसके लिए चीज समझना जरूरी है। Price always comes at last. एक चीज याद रख लो हमेशा कि प्राइस हमेशा लास्ट में आता है, कभी पहले नहीं आता, कभी नहीं आता। चाहे कितना भी क्लोज हो, कैसा भी, किसी भी तरीके से पूछ ले, आपसे सामने पूछ ले, व्हाट्सएप पे पूछ ले, Facebook पूछ ले, कैसे भी पूछ ले, प्राइस नहीं बताना, हमेशा लास्ट में आता है, ऑलवेज लास्ट। सबसे लास्ट स्टेप क्या होता है किसी भी सेल कन्वर्सेशन का? That is price. Price कभी पहले नहीं आता। क्या क्या करना है समझो, जब आप किसी को प्राइस बताओ तो उस टाइम तक सब कुछ खत्म होना चाहिए, जैसे हमने बताया। प्राइस बताने का सबसे अच्छा तरीका है कॉन्ट्रास्ट प्रिंसिपल का इस्तेमाल करो। कॉन्ट्रास्ट प्रिंसिपल क्या होता है, एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं मैं। एक लड़की अपने मम्मी पापा को चिट्ठी लिखती है कि मम्मी मैं बेसिकली लड़की वो हॉस्टल में रहती है और अपने मम्मी पापा को चिट्ठी लिखती है कि मम्मी मम्मी अभी क्या हुआ, कुछ दिनों पहले मेरे हॉस्टल में आग लग गया था और वो आग मेरे कमरे तक भी आ गया था और आग से बचने के लिए मैंने खिड़की से छलांग लगा दिया और खिड़की से जो छलांग लगाया तो मेरा सर फटा, मेरा पांव टूटा, लेकिन ज्यादा दुख की कोई बात नहीं है। सामने वाले बॉयज हॉस्टल से एक लड़का आया, वो मुझे हॉस्पिटल लेकर के गया, मेरा पूरा खर्चा कराया, सब कुछ अच्छे से कराया, सब अभी तीन दिन हो चुके हैं, मैं पूरी तरीके से ठीक हो चुकी है। हालांकि सर में थोड़ा दर्द है, ब्रेन हैमरेज हो चुका है, कंप्लेंट ये डॉक्टर ऐसा ना बताया कि ब्रेन हैमरेज का खतरा है, लेकिन बाकी सब कुछ ठीक है। मम्मी वैसे तो सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन मेरे पैर में एक कुछ ज़्यादा ही समस्या होने के कारण पैर मेरा एक काटना पड़ गया डॉक्टर के द्वारा, डॉक्टर ने एक पैर मेरा काट दिया है और बाकी सब कुछ ठीक है। और अब जल्द से जल्द आप मुझे लेने के लिए आ सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं, सब कुछ बाकी तो ठीक है। अच्छा, लास्ट में सबसे नीचे बताया जाता है कि मम्मी ऊपर जितनी मैंने बातें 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 बताई, अच्छा ये सारी बातें सुनकर मम्मी पापा का heart heart rate heart beat क्या हो रहा होगा, बढ़ रहा होगा, डर, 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 क्या हो गया? अच्छा, लास्ट में सबसे नीचे बताया कि मम्मी ये जितनी बातें मैंने बताई ये सारी झूठ हैं, बस हुआ ये है कि केमिस्ट्री में मैं फेल हो चुकी हूं। मैं ये इतनी कहानी बताने का पर्पस मेरा सिर्फ ये है कि जिंदगी में केमिस्ट्री में फेल होना सबसे बुरा नहीं हो सकता, इससे भी बुरा आपकी बेटी के साथ बहुत कुछ हो सकता है। मेरा बस यही समझाने का पर्पस है, डांटना मत मुझे। मुझे अब बताओ, केमिस्ट्री में लड़की फेल हुई, अगर डायरेक्ट उसने ये बताया होता कि मम्मी मैं केमिस्ट्री में फेल हो गई हूं, मम्मी पापा उसके क्या हाल करते। लेकिन इतना कहानी बताया, अब केमिस्ट्री में जब लड़की फेल हुई उसके मम्मी पापा फिर भी उसको प्यार करेंगे, ओ my God मेरी बच्ची। कॉन्ट्रास्ट प्रिंसिपल इसको कहते हैं। किसी चीज बचपन में लोग पढ़ते थे ना, कोई लकीर को छोटा करना है बिना टच किए, बगल में एक बड़ी लकीर कर दो वो छोटी हो जाती है। किसी लकीर को बड़ा करना है बिना टच किए, बगल में एक छोटी लकीर खींच दो वो लकीर बड़ी हो जाएगी। इसी तरीके से सर किसी प्राइस को अगर सस्ता करना है, कम करना है, तो किसी ऐसे प्रोडक्ट से कंपेयर कर दो जो बहुत महंगा बिक रहा हो, उसी जैसा प्रोडक्ट आपका प्रोडक्ट अपने आप सस्ता दिखने लग जाता है। कॉन्ट्रास्ट प्रिंसिपल का इस्तेमाल, जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं समझाता हूं आपको, <coughs> सॉरी, आपने कई बार ऐसा देखा होगा कि क्या एग्जांपल तो मुझे याद भी नहीं आ रहा। हाँ आप चलो याद आ गया, समझाता हूं। आपको मान लो ऑर्थोमेगा का प्राइस किसी को बताना है। अब ऑर्थोमेगा का प्राइस आप डायरेक्ट बताओगे बारह सौ रुपए का है, आदमी घबरा जाएगा, कहेगा महंगा है। लेकिन आप अगर उसको बताओ कि सर घुटने का दर्द के लिए आप कितने की, पहले तो उससे पूछो भैया डिटेल लो, घुटने के दर्द के लिए अभी क्या कर रहे हो, बताए कि पूरा दवाई खा रहा हूं, दवाई चल रहा है। कितने सालों से खा रहे हो? तकरीबन हो गया दस साल। अच्छा दस महीने बाद महीने में कितने की दवाई जाती है? तो एक महीने में लगभग हजार रुपए का दवाई तो आ जाता है। अच्छा दस सालों से खा रहे हो, दस सालों से इंटू एक हजार तो कितना हो गया भैया, लाखों रुपए का खर्चा हो गया। अच्छा आगे ये कब तक ठीक हो जाएगा पता नहीं, डॉक्टर ने तो कहा है खाते रहो, जिंदगी भर खाते रहना पड़ेगा। यानी कि उम्र अगर अगला पच्चीस साल तीस साल और बचा है तो हर महीने लगातार खाते रहोगे। अच्छा और उसकी वजह से किडनी पर भी इंपैक्ट आएगा, उसकी वजह से हो सकता है लंग्स पर भी इंपैक्ट आए, लिवर भी खराब है, क्योंकि हर मेडिसिन साइड इफेक्ट तो करती ही करती है। जब आप उसको पूरा ये सब चीज गिना रहे हो तब खर्चा सामने निकल के आता है लाखों का, लाख का नहीं, खर्चा सामने निकल के आता है लाखों का। और आप उसको कहते हो कि भैया मेरे पास एक ऐसी चीज है जो आपका लाखों का खर्चा बचा सकता है और भविष्य में आप अपनी मर्जी से लाइफ जी सकते हो, आपका चलना फिरना दौड़ना सब कुछ नॉर्मल हो सकता है, दवाई के भरोसे नहीं रहना पड़ेगा, कोई पेन किलर नहीं रहना पड़ेगा। ये लाखों का खर्चा मैं आपको तीन महीने में बचा सकता हूं, खत्म करवा सकता हूं, नॉर्मल करा सकता हूं। आप मुझे बताओ अगर आपके लाखों का खर्चा मैं तीन महीने में ठीक करवा दूं, आप मुझे कितना दे सकते हो? अगर कोई सी ऐसी चीज दूं, आप उस चीज के लिए कितना पे कर सकते हो? सामने वाला खुद ही कह सकता है कि भैया अगर इतने लाख, पहले आपने अगर अच्छे से करा दिया है कि लाखों का खर्चा, कहेगा अगर तुम सच में करा सकते हो तो मैं इसके लिए कम से कम एक दो लाख तो तुम्हें दे ही दूंगा। अगर तुम मेरी इतनी बड़ी समस्या सॉल्व कर सकते हो, इतना बड़ा पैसा बचा सकते हो मेरा, तो मैं कम से कम एक दो लाख तो दे दूंगा, लेकिन गारंटी चाहिए मुझे पूरा ठीक हो जाए। आप उसको बोलो कि सर पूरी गारंटी देता हूं, आप मुझे एक लाख रुपए मत दो, आप मुझे सिर्फ दस हजार रुपए दे दो, सिर्फ दस हजार रुपए दे दो, मेरी गारंटी है तीन महीने में ठीक करा दूंगा। सर दस हजार रुपए जैसे आदमी सुनेगा ना एकदम प्रफुल्लित हो जाएगा, कहेगा ओ my God सच में हो जाएगा क्या, लो लो दस हजार रुपए। और लास्ट में जब आप उसको बताओगे कि सर दस हजार रुपए भी नहीं, सिर्फ बारह सौ की चीज है, आदमी कहेगा तुरंत अभी के अभी लो, अभी के अभी लो बारह सौ, अभी के अभी लो बारह सौ। कहां लाखों से हमने शुरुआत करी थी, कहां लाख पर लेकर आए, कहां पचास हजार पर लेके आए, कहां दस हजार पर लेकर के आए, कहां बारह सौ पर लेके आए। अब वो बारह सौ उसके लिए राह रास्ते पर चलते हुए झिकटी बालू कंकड़ जैसा है वो बारह सौ। लेकिन शुरुआत में ही आप किसी को अगर बारह सौ बता दो ना, वो बारह सौ उसके लिए लाखों के बराबर है। सर खेल ऐसे होता है, सारा साइकोलॉजी का गेम है। आप कितना साइकोलॉजी समझते हो सामने वाले के और कितना समझा पाते हो, कितनी साइकोलॉजी का गेम है सारा, साइकोलॉजी समझ गए, एक्शन उसके हिसाब से आपका स्मार्ट हो जाता है। आपने कई बार देखा होगा Facebook पर या किसी प्रोडक्ट में एमआरपी पांच हजार रुपए और वो पांच हजार रुपए एमआरपी को कट कर देते हैं, कट किया हुआ होता है, नीचे सिर्फ दो दिन के लिए सिर्फ पांच सौ रुपए। ऐसा क्यों होता है सर? सीधा अगर उसने पांच सौ रुपए प्राइस लिखा होता ना, हमारी बाय डिफॉल्ट मेंटालिटी है पांच सौ रुपए महंगा है, तो वो बताता है कि ये चीज जो तुमको हम दे रहे हैं ये पांच हजार की है, काट दिया उसको, इसको हम पांच सौ में दे रहे हैं। अच्छा पांच हजार की चीज पांच सौ में? अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे भी तो हम हमेशा ऐसे करते हैं। अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे जब सेल आता है तो ये लोग क्या करते हैं, क्या करते हैं, पचास हजार की चीज काट करके नीचे बताते हैं सिर्फ दस हजार रुपए का। अरे बाप रे बाप, पचास हजार का सिर्फ दस हजार का। अगर वो डायरेक्ट दस हजार का लिखेगा आप कहोगे इतना महंगा है ना, इसलिए वो चला समझता है आपको, अच्छा समझता है। पचास हजार लिखता है पहले, उसको काटता है, तब जाके नीचे लिखता है दस हजार। ठीक है, कॉन्ट्रास्ट प्रिंसिपल का इस्तेमाल करो, कंपैरिजन हमेशा करो दूसरे प्रोडक्ट से। कभी भी अपने प्रोडक्ट की प्राइस, फीचर, स्पेसिफिकेशन बताने से मार्केट से पहले दूसरे मार्केट के प्रोडक्ट का कंपैरिजन जरूर करो। आपको अगर अपने जूस के बारे में बताना है सर, उस जूस के बारे में बताने से पहले मार्केट के चार ब्रांड के अलग अलग जूसेस के बारे में जरूर बताओ, उनके रिजल्ट कितने इफेक्टिव, उतने उनकी इफेक्टिविटी, इफेक्टिवनेस उनका कितना है वो भी जरूर बताओ, और अपना इफेक्टिवनेस जरूर बताओ। तब जाके लास्ट में, इन सब के बाद लास्ट में, अच्छा उससे पहले भी कुछ करना है, उससे पहले आपको ये क्या करना है, कॉस्ट ऑफ सोल्यूशन अप्रोच जरूर निकालो। Cost of solution approach, cost of solution approach क्या होता है? आपको जैसे मैंने बताया कि आपका, आपको सोल्यूशन दे रहा हूं भैया, इतने इतने का इतना पैसा आपका बच रहा है, इतना आ, आने वाले पच्चीस साल में आप दस लाख रुपए तो खर्च करोगे ही, वो दस लाख रुपए मैं पूरी तरीके से बचा रहा हूं, तो सोल्यूशन का खर्चा कितना कर सकते हो आप? बोलेगा दस लाख रुपए अगर बचा रहे हो तो एक लाख तो खर्चा कर दूंगा मैं, अगर मेरा दस लाख रुपए बच रहा है तो। कॉस्ट ऑफ सोल्यूशन अप्रोच जरूर निकालो और कैलकुलेट करके उनके सामने बताओ। कॉस्ट ऑफ प्रॉब्लम अप्रोच भी जरूर बताओ कि भैया आपको प्रॉब्लम क्या क्या होने वाली है इसकी वजह से, दर्द का क्या हिसाब लगाओगे, आपको जो इतने साल दर्द हो रहे हैं और इतने सालों तक दर्द होता रहेगा उसका क्या हिसाब लगाओगे, कितना लगाते हो उस दर्द का हिसाब। <coughs> जितना आपने कर दिया और जो आपको प्रॉब्लम होगी, अच्छी जगह अच्छी तरीके से चल नहीं पाओगे, हर जगह आपको डंडा लेके जाना पड़ेगा, हर दौड़ नहीं सकते, अपनी मर्जी से हंसी खुशी जिंदगी नहीं जी पाओगे, इन सब का क्या कॉस्ट आप लगाते हो? आप बोलो ये सारा कॉस्टिंग मैं घटा रहा हूं, cost of problem, sorry cost of problem approach, yes. उसके बाद आता है <coughs> अब लास्ट में ये सारा सब कुछ करने के बाद अब लास्ट में आता है प्राइस हमें बताना कैसा है। एक, एक बार समराइज कर दूं क्या, जो मैंने बताया समराइज कर दूं क्या, कहीं भूल गए तो समराइज कर देता हूं, कुछ पॉइंटर्स आपको दे देता हूं, पॉइंटर्स से याद रह जाओगे। देखो स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं जो भी हमने बताया बताया। सबसे पहले कंपैरिजन, कंपैरिजन प्राइसिंग करो, कंपैरिजन प्राइसिंग जो हमने कॉन्ट्रास्ट प्रिंसिपल इधर उधर इतना बड़ा ये वो किया। दूसरा, <coughs> सॉरी, वैल्यू प्राइसिंग करो। वैल्यू प्राइसिंग मतलब ये जो इतना खर्चा आपका हो रहा है उन सारे खर्चों की बचत हम करवा रहे हैं। हाँ, value pricing. Mind game, mind game pricing करो। माइंड गेम प्राइसिंग क्या होता है? बढ़ा हुआ प्राइस बताओ। जैसे आप मुझे एक लाख रुपए दो, एक लाख या पचास हजार रुपए मुझे दो, तीन महीने में पूरी तरीके से मैं ठीक कर रहा हूं, वो जो मैंने बताया वो माइंड गेम प्राइसिंग था, वो रियल प्राइसिंग नहीं था। वो माइंड गेम प्राइसिंग था कि आदमी उस लेवल पे उसका थॉट प्रोसेस जाके सेट हो जाए। अच्छा पचास हजार रुपए लगेगा घुटने के दर्द पूरी तरीके से ठीक होने में, वो माइंड उसका उस लेवल पे जाके सेट हो जाए और आप उसको धीरे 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 नीचे जब उतारोगे वो आदमी एकदम प्रफुल्लित हो जाएगा, तुरंत खट से आपको पैसा दे देगा, ऐसे एकदम तुरंत खट से पैसा दे देगा। वो वो जरा भी नहीं पूछेगा। महंगा तो वो सोच तक नहीं सकता, आपको बोलना तो दूर, तुम्हारा महंगा है ऐसा वो सोच तक नहीं सकता, बोलना तो दूर गया वो। <coughs> सॉरी, माइंड गेम प्राइसिंग इसको कहते हैं। उसके बाद आओ एक्चुअल प्राइसिंग पे। एक्चुअल प्राइसिंग भी एक्चुअली एक्चुअल प्राइसिंग नहीं है, एक्चुअल प्राइसिंग है घटा करके प्राइस। जैसे मैंने बोला कि सिर्फ आपको दस हजार रुपए देना है, वो थी एक्चुअल प्राइस, वो लेने वाला प्राइस नहीं है। अब आता है नाव का प्राइसिंग। नाव का प्राइसिंग क्या होता है? बारह सौ रुपए का प्राइस जो मुझे लेना है, ठीक है। या फिर आप कई बार ऐसा भी कर सकते हो, जरूरी नहीं आप बारह सौ रुपए बताओ, आप दो हजार रुपए बता सकते हो, ढाई हजार रुपए बता सकते हो, मतलब। और उसके साथ कई बार आप देखते होगे बहुत सारी कंपनियां होती हैं, पांच सौ रुपए की चीज को वो बनाती हैं हजार रुपए का और वो बेचती हैं buy one get one free. पांच सौ रुपए की चीज को वो बनाती हैं हजार रुपए का और वो बेचती हैं buy one get one free. तो सामने वाले को क्या दिखता है, अरे हजार रुपए में मुझे एक वो एक फ्री मिल रहा है। आदमी फ्री पर ध्यान उसका अटक जाता है और फ्री के चक्कर में खरीद लेता है। उसको नहीं पता कि बेटा तेरा फ्री के चक्कर में काट लिया उसने, काट लिया उसने। पांच सौ की चीज हजार की दी तुझे और फ्री के नाम पे तूने खरीद भी लिया। तो मैं, हालांकि हमें इस तरह की चीज नहीं करनी है, लेकिन as a offer, as a closing skill, price तो हम रियल ही लेंगे लास्ट में, लेकिन सामने वाला का माइंडसेट रियल लेवल तक सेट करने के लिए हम ये माइंड गेम खेल सकते हैं, लेकिन लास्ट में हम लेंगे। आप <coughs> नाउ प्राइसिंग ऐसा बताओ जो हमें लेना नहीं है, सॉरी नाउ प्राइसिंग ऐसा बताओ जो हमें लेना है। एक्चुअल प्राइसिंग वो जो पचास हजार मैंने बताया, वो जो दस हजार मैंने बताया, वो एक्चुअल प्राइसिंग। नाउ प्राइसिंग जो मुझे लेना है, ठीक है। अच्छा, नाउ प्राइसिंग के अलावा एक बल्क प्राइसिंग भी रखो अपने पास। बल्क प्राइसिंग क्या होता है, अगर आप पांच लेते हो तो इतने का पड़ेगा, दस लेते हो तो इतने का पड़ेगा, तीन महीने का एक साथ लोगे तो इतने का पड़ेगा। एक बल्क प्राइसिंग भी रखो, बल्क प्राइसिंग थोड़ा कम करके रखो और इतना रखो कि आपका मार्जिन आराम से बचे, आपका मार्जिन आराम से बचे। सामने वाले थोड़ी पता होता है कितना मार्जिन है आपका, अपना मार्जिन बचा के गेम करना, अपना मार्जिन नहीं देना। देखो एक लाइन याद रखो भैया, कोई भी धंधे वाला अपना सब कुछ दे सकता है customer को, मार्जिन नहीं देता। धंधे वाला कभी भी customer को सब कुछ दे सकता है, मार्जिन नहीं दे सकता। कभी नहीं, कभी भी नहीं। सब कुछ देने का, मार्जिन नहीं देने का, अपना मार्जिन बचाने का तो बचाने का। और मार्जिन बचाने के लिए टेक्निक्स इस्तेमाल करने पड़ेंगे। जो इन टेक्निक्स की हम बात कर रहे हैं, ये सब नहीं करोगे तो आपका मार्जिन छोड़ो, आपकी जेब से भी पैसा लेके जाएगा customer. Customer इतने चालू हो गए, आप इतने बेवकूफ। ठीक है, बल्क प्राइसिंग जरूर रखो। कुछ अर्ली बर्ड प्राइसिंग भी आप रखना चाहो तो वो भी रख सकते हो। कोई प्रोडक्ट नया नया आया है, अर्ली बर्ड प्राइसिंग अभी भी आया है तो इतने का ही आपको पड़ रहा है, कम करके सामने वाले को अर्ली बर्ड प्राइसिंग रख सकते हो। <coughs> सॉरी, price बताने का पर्पस, या सॉरी बताने का ये जो तरीका मैं बता रहा हूं, अल्टीमेटली क्या क्रक्स निकल के आ रहा है कि वैल्यू सबसे पहले इतनी बढ़ाओ, इतनी बढ़ाओ, इतनी बढ़ाओ, इतनी बढ़ाओ कि price इतना छोटा लगे, और वैल्यू के बाद एक्चुअल price भी थोड़ा बड़ा रखो ताकि आप उसके लेवल पे जाके उनका माइंड फ्रेम सेट कर पाओ। लास्ट में गिराते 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 नाव वाली price हमें उन्हें बतानी है। आपकी पूरी कोशिश ये होनी चाहिए कि जब आप customer को एक्चुअल price बता रहे हो, उस एक्चुअल price बताने से पहले ये सारा माइंड गेम आप कर चुके हो। इतना माइंड गेम अगर आपने नहीं किया है सर, कभी मत बताओ price. सर सामने वाला, आप अगर पांच रुपए में भी बोलोगे ना उसको, पांच रुपए भी बोलोगे ना, कहेगा महंगा है, और आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, अरे इतना कम इसको दे रहा हूं मैं, सस्ता बता रहा हूं, डिस्काउंट काट के दे रहा हूं, फिर भी बोल रहा है महंगा। बोलेगा ही बोलेगा, आपने गलती करी है। ठीक है, एक एग्जाम्पल आपके सामने शेयर करता हूं। एप्पल का इवेंट हो रहा था एक, मैं लाइव उस इवेंट को देख रहा था, आ, काफी साल पहले की बात है। स्टीव जॉब्स लॉन्च कर रहे थे आईपॉड, उस वक्त आईपॉड लॉन्च हो रहा था। price मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन जो price सबसे पहले, सबसे पहले तो आईपॉड की उन्होंने तारीफ करी, एक हजार गाने एनी टाइम आपके पॉकेट में। वो ऐसा नहीं कह रहे इतने जीबी, इतने ये, इतने ये आपको इस डिवाइस पे दे रहे हैं। वो आदमी बहुत चालाक आदमी था, वो आदमी का मैं फैन हुआ। आप उनकी स्पीचेस सुनो ना यूट्यूब पे, कमाल आदमी, मतलब सल्यूट है। पहले तो आईपॉड के बारे में एक हजार गाने एनी टाइम आपके पॉकेट में। उसके बाद जब सारी वैल्यू बनाने के बाद price की बात आई तो एक हजार डॉलर, एक हजार डॉलर के बारे में पहले तो मार्केट में बताया कि क्या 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 कितने कितने का हो सकता है, फिर सामने वाले को लेकर के आया एक हजार डॉलर। एक हजार डॉलर इस तरीके से वो आदमी लेकर के आता है तो बहुत सारे लोग एक हजार डॉलर सुन करके खुश हो जाते हैं, अच्छा एक ही हजार डॉलर का है, कोई बात नहीं, बढ़िया है। अच्छा कुछ लोग हो सकता है डर गए होंगे, एक हजार डॉलर फिर तो महंगा है, लेकिन वो फिर गिराते गिराते लेकर के आता है चार सौ डॉलर पांच सौ डॉलर पर। और जब चार सौ डॉलर पांच सौ डॉलर सुनते हैं तो आदमी एकदम खुश हो जाता है, कहता है मुझे अभी दो, मैं पैसा दे रहा हूं, अभी दो, अभी दो। लेकिन अगर उसने डायरेक्ट ही चार सौ डॉलर पांच सौ डॉलर बताए होते तो आदमी क्या कहता है, महंगा है, महंगा है, बहुत महंगा है। और आपको आता है गुस्सा, ये कैसा कंजर customer है, इतना कम करके बता रहा हूं, डिस्काउंट भी दे रहा हूं, फिर भी बोल रहा है महंगा है। मन करेगा गोली मार दूं इसको।
गोली उसको मारने की जरूरत नहीं है, अपने आप को मारो। प्रैक्टिस नहीं किया है, सीखा नहीं है, <laughs> ठीक है। कई बार आपने ऐड में देखा होगा, टीवी ऐड में भी, पांच हजार की चीज पांच हजार, लास्ट में प्राइस बताते हैं पांच हजार रुपए, लेकिन अभी दो दिन के लिए सिर्फ पांच सौ रुपए। कई बार हर जगह यार, आज के टाइम में जहां भी प्राइस बताया जाता है इसी तरीके से बताया जाता है। देखो मैं तो ऑब्जर्वर हूं, मैं ऑब्जर्व करता हूं चीजों को, इसलिए सीख लेता हूं। आप अगर ऑब्जर्व नहीं करोगे तो बेवकूफ बन के रह जाओगे। आपके इर्द गिर्द देखो ना कितनी सारी चीजें हो रही हैं, कितनी सारी कंपनियां क्या क्या माल किस किस तरीके से बेच रही हैं, देखो तो सही, ऑब्जर्व तो करो, सब सीख जाएगा, सब सीख जाओगे आप। कोई किताब यूट्यूब वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। आपके आसपास कितनी चीजें हो रही है बस उसको ऑब्जर्व करो। ओ my God, Apple अपना आईफोन कैसे बेच रहा है, ओ सैमसंग कैसे बेचता है, ओ बुलेट कैसे बिकता है, ओ बजाज पल्सर कैसे बिकता है, ओ निरमा कैसे बिकता है, ओ पार्ले जी कैसे बिकता है, ओ वन प्लस कैसे बिक रहा है, ओ सबके बेचने की स्ट्रेटजी को ऑब्जर्व करो। माय, अरे इससे बाप बना देगा आपको, बाप सेल्स का। ऑब्जर्व को तो करो। कोई आदमी कहता है मैं टीवी नहीं देखता, मैं यूट्यूब नहीं देखता, बेवकूफ गधा आदमी है वो। अरे वो जमाना गया अपने आप को वो महर्षि ऋषि बनाने का, दुनिया से काट करके बैठे हैं। मैं टीवी नहीं देखता, कभी ऐड नहीं देखता, कभी यूट्यूब नहीं देखता, कभी मूवी नहीं देखता। अबे देखो, नहीं देखोगे तो जंगल में जाकर के शिफ्ट हो जाओ फिर, क्योंकि ये चीजें सिखाती हैं, समझाती हैं, लाइव एग्जाम्पल आपको देती हैं।